घटाव की बुनियाद। इस वीडियो में हम देखेंगे मानसिक गणित की कुछ युक्तियों का प्रयोग कर घटाव के सवालों को हल करना सिखाना और जोड़ घटाव तथ्य परिवार द्वारा जोड़ और घटाव की अवधारणाओं के बीच संबंध दर्शाना। चलिए अब इसे विस्तार में समझते हैं। अब जिस प्रकार दो अंकीय जोड़ के सवालों का हल सरल करने के लिए हमने तीन युक्तियाँ लगाई थीं, उसी प्रकार हम घटाव में भी दो युक्तियों का प्रयोग करेंगे। पहली युक्ति को देखते हैं, जो है संख्याओं को इकाई और दहाई में तोड़कर बिना हासिल या उधार वाले सवाल हल करना। उदाहरण के लिए 19 माइनस आठ। पहले 19 को दहाई और इकाई में तोड़ो, हो गया 10 और 9। अब 10 को एक तरफ छोड़ दो और बाकी संख्याओं का घटाव करो, यानी 9 माइनस आठ बराबर एक। अब घटाव के उत्तर को 10 में जोड़ दो, तो हो गया 10 जमा एक बराबर ग्यारह। तो इस प्रकार से 19 माइनस आठ को तोड़कर सरल किया जा सकता है। अब दूसरा उदाहरण, 18 माइनस छः। पहले 18 को दहाई और इकाई में तोड़ो, हो गया 10 और 8। 10 को एक तरफ छोड़ दो और बाकी संख्याओं का घटाव करो, यानी 8 माइनस छः बराबर दो। अब घटाव के उत्तर को 10 में जोड़ दो, तो हो गया 10 जमा दो बराबर बारह। इस प्रकार 18 माइनस छः को तोड़कर सरल किया जा सकता है। अब तीसरा उदाहरण, 28 माइनस पाँच। पहले 28 को दहाई और इकाई में तोड़ो, हो गया 20 और 8। 10 को एक तरफ छोड़ दो और बाकी संख्याओं का घटाव करो, यानी 8 माइनस पाँच बराबर तीन। अब घटाव के उत्तर को 10 में जोड़ दो, जो हो गया 20 जमा तीन बराबर तेईस। इस प्रकार 28 माइनस पाँच को तोड़कर सरल किया जा सकता है। चलिए और उदाहरण लेते हैं।
थोड़ा अभ्यास हो जाने के बाद बच्चे इन सवालों को अपने मन में ही हल करने लगते हैं। इस प्रकार से उदाहरण लेते हैं, उनतीस माइनस आठ। इस सवाल में संख्या को इकाई और दहाई में तोड़े बिना ही दोनों की इकाइयों को घटाया जा सकता है। हो गया नौ माइनस आठ बराबर एक और बीस जमा एक बराबर इक्कीस। इस प्रकार उनतीस माइनस आठ को हमने मन में ही हल कर लिया। अब अगला उदाहरण, अड़तालीस माइनस छः। इसमें भी सवाल की संख्या को इकाई और दहाई में तोड़े बिना ही दोनों की इकाइयों को घटाया जा सकता है। आठ माइनस छः बराबर दो और चालीस जमा दो बराबर बयालीस। इस तरह अड़तालीस माइनस छः को हमने मन ही मन में हल कर लिया। अच्छा, एक और उदाहरण, सतासी माइनस पाँच। इसमें दोनों इकाइयों को घटाया, सात में से पाँच तो बचा दो, फिर अस्सी जमा दो बराबर बयासी, तो सत्तासी माइनस पाँच को हमने मन में ही हल कर लिया। ठीक है, अब दोनों संख्याएं दो अंकीय लेते हैं, पर अभी भी बिना हासिल के। उदाहरण, उनहत्तर माइनस अट्ठाईस। यहाँ पर हम दोनों संख्याओं को इकाई और दहाई में तोड़ेंगे, यानी साठ और नौ और बीस और आठ। फिर हम दहाई को दहाई में से घटा देंगे और इकाई को इकाई में से घटा देंगे, यानी साठ माइनस बीस बराबर चालीस और नौ माइनस आठ बराबर एक, तो हो गया चालीस जमा एक इकतालीस। उनहत्तर माइनस अट्ठाईस बराबर इकतालीस, बस। अब अगला उदाहरण, अड़तालीस माइनस पच्चीस। यहाँ पर भी हम दोनों संख्याओं को इकाई और दहाई में तोड़ेंगे, यानी चालीस और आठ और बीस और पाँच। अब फिर से हम दहाई को दहाई में से घटा देंगे और इकाई को इकाई में से घटा देंगे, यानी चालीस माइनस बीस बराबर बीस और आठ माइनस पाँच बराबर तीन, तो हो गया बीस जमा तीन बराबर तेईस। देख लीजिए, अड़तालीस माइनस पच्चीस बराबर तेईस ही होता है।
एक और उदाहरण, छियानवे माइनस चौहत्तर। यहाँ पर भी हम दोनों संख्याओं को इकाई और दहाई में तोड़ेंगे, यानी नब्बे और छः और सत्तर और चार। अब फिर से हम दहाई को दहाई में से घटा देंगे और इकाई को इकाई में से घटा देंगे, यानी नब्बे माइनस सत्तर बराबर बीस और छः माइनस चार बराबर दो। तो हो गया बीस जमा दो बराबर बाईस। तो छियानवे माइनस चौहत्तर बराबर बाईस ही तो होता है। ठीक है, चलिए अब घटाव सरल करने की दूसरी युक्ति देखते हैं। इसे हासिल या उधार वाले सवालों में प्रयोग किया जाता है। उदाहरण लेते हैं, तेरह माइनस आठ। इसमें हम संख्याओं को तोड़ेंगे नहीं, बस जो संख्या घटाई जानी है उसे सरल करने के लिए एक दहाई संख्या बना देंगे। घटाई जाने वाली संख्या है आठ। अब आठ को यदि दहाई संख्या या दस बनाना हो तो उसमें हमें दो जोड़ना होगा, तो आठ जमा दो बराबर दस। अब आठ में दो जोड़ा तो दूसरी संख्या में भी तो दो जोड़ना होगा, नहीं तो हमारा सवाल गलत हो जाएगा ना। तो अब हमारा नया सरल सवाल हो गया तेरह जमा दो माइनस आठ जमा दो। तेरह जमा दो हो गया पंद्रह और आठ जमा दो हो गया दस, तो पंद्रह माइनस दस हो गया पाँच। आसान है ना? तो तेरह माइनस आठ बराबर पाँच। इसी प्रकार से आप ले लीजिए इक्कीस माइनस सात। सात को दस बनाना है तो उसमें तीन जोड़ेंगे और दूसरी संख्या इक्कीस में भी तीन जोड़ेंगे, तो हो गया इक्कीस जमा तीन चौबीस, सात जमा तीन दस, हो गया चौबीस माइनस दस बराबर चौदह। देख लीजिए इक्कीस में से सात घटाने पर चौदह ही आता है। ठीक है, चलिए अब और बड़ी संख्या लेते हैं, छप्पन माइनस उनतालीस। उनतालीस को दहाई संख्या बनाने के लिए हम उसमें क्या जोड़ेंगे? हाँ, एक जोड़ेंगे और दूसरी तरफ भी एक ही जोड़ेंगे, तो छप्पन जमा एक हो गया सत्तावन, उनतालीस जमा एक हो गया चालीस, तो सत्तावन माइनस चालीस क्या बना? याद है आपको हमने सैकड़ा चार्ट करते हुए क्या गेम खेला था?
क्विक क्विक बी क्विक, सत्तावन से चालीस घटाओ, हो गया सत्रह। तो सत्तावन माइनस चालीस हो गया सत्रह। तो आप चेक कर लीजिए, छप्पन माइनस उनतालीस बराबर सत्रह। और देखते हैं, चौरासी माइनस छब्बीस। छब्बीस को दहाई बनाने के लिए उसमें चार जोड़ेंगे, है ना, और दूसरी तरफ भी चार जोड़ेंगे, तो चौरासी जमा चार बराबर अट्ठासी और छब्बीस जमा चार बराबर तीस। अट्ठासी माइनस तीस क्या होगा? क्विक क्विक बी क्विक, अट्ठासी से तीस घटाओ, अट्ठासी माइनस तीस बराबर अट्ठावन, ठीक है ना? तो देखा आपने चौरासी माइनस छब्बीस को कैसे हमने सरल कर लिया। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। इकहत्तर माइनस बाईस। अब इस उदाहरण में बाईस कौन से दहाई के पास है? बीस या तीस? बीस के पास है ना? तो बाईस में से दो घटाना आसान होगा या उसमें आठ जोड़ना? दो घटाना ना। बाईस में से दो घटाया तो दूसरी तरफ इकहत्तर में से भी तो दो घटेगा ना। तो इकहत्तर माइनस दो बराबर उनहत्तर और बाईस माइनस दो बराबर बीस, तो उनहत्तर माइनस बीस बराबर उनचास। बस इकहत्तर माइनस बाईस बराबर उनचास, यही होता है ना, देख लीजिए। चलिए इसी तरह से एक और उदाहरण कर लेते हैं। बयासी माइनस तिरसठ। तिरसठ कौन से दहाई के पास है, साठ या सत्तर? साठ के ना। तो तिरसठ में से तीन घटाएंगे और बयासी में से भी तीन घटाएंगे। बयासी माइनस तीन बराबर उनासी, तिरसठ माइनस तीन बराबर साठ, उन्यासी माइनस साठ बराबर उन्नीस। तो बयासी माइनस तिरसठ बराबर उन्नीस ही तो होता है। इस युक्ति में घटाई जाने वाली संख्या में चाहे आप कोई संख्या जोड़ें या घटाएं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें दहाई संख्या बनानी है। बस यह याद रहे कि दूसरी ओर भी वह संख्या जोड़ी या घटाई ही जाएगी।
अच्छा, यह सब तो ठीक है, किंतु जोड़ और घटाव सिखा लेने के बाद दोनों अवधारणाओं के बीच संबंध भी तो सिखा देना चाहिए। इसे हम कहते हैं जोड़ घटाव परिवार। इस परिवार में केवल तीन सदस्य अर्थात संख्याएं होती हैं। उदाहरण के लिए छः आठ चौदह, तो छः जमा आठ बराबर चौदह या आठ जमा छः बराबर चौदह। अब चौदह माइनस आठ बराबर छः और चौदह माइनस छः बराबर आठ। दूसरा उदाहरण, पच्चीस पिछहत्तर सौ, तो पच्चीस जमा पिछहत्तर बराबर सौ या पिछहत्तर जमा पच्चीस बराबर सौ। सौ माइनस पिछहत्तर बराबर पच्चीस या सौ माइनस पच्चीस बराबर पिछहत्तर। संख्याओं के बीच यह संबंध छोटी कक्षाओं में समझ लेने से आगे चलकर बीज गणित समझने में आसानी होती है।
आपको ये वीडियो देखकर मजा आया ना? अगर आप इस वीडियो से संबंधित अन्य संसाधन जैसे कि अन्य वीडियो, गतिविधियां, क्विज इत्यादि देखना चाहते हैं तो अभी डाउनलोड करें Sampark स्मार्ट शाला मोबाइल एप्लीकेशन। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे जरूर लाइक करें और भी नए-नए videos देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना न भूलें। मिलते हैं बहुत जल्द यूट्यूब और Sampark स्मार्ट शाला ऐप पर।